तो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, क्लास ट्वेल्थ का पॉलिटिकल साइंस जो है उसके हम important क्वेश्चन देखने वाले हैं। मैंने आपको बोला था कि मैं आपके लिए important क्वेश्चंस लेकर के आऊँगा जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। ये वीडियो उन बच्चों के लिए रामबाण औषधि टाइप का कह लीजिए, रामबाण वीडियो है, ठीक है, जिन्होंने अभी तक तैयारी ज़्यादा नहीं की है, ठीक है, जिन्होंने अभी तक ज़्यादा नहीं भी पढ़ा है ना, उनके लिए रामबाण वीडियो है, ठीक है। तो इसी तरह से जैसे मैं आज चैप्टर वन का जो आपका पॉलिटिकल साइंस का है, जिसका नाम है शीत युद्ध का दौर, कोल्ड वॉर एरा कहते हैं, ठीक है, तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ आपके लिए। इसी प्रकार से मैं चैप्टर टू, चैप्टर थ्री, ठीक है, जो आपका लेटेस्ट सिलेबस है इस साल का, उसके अकॉर्डिंग मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आऊँगा, ठीक है। मानता हूँ थोड़ा सा डिले हो गया, लेकिन मेरा ये प्रॉमिस है आपसे, ये वादा है कि आपके लिए वीडियो सब कंटिन्यू आएंगी। बस आपका जो सपोर्ट है, आपका जो प्यार है, उसको बनाए रखिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लाया कहाँ से हूँ, प्रीवियस ईयर के जो आपके क्वेश्चन पेपर होते हैं, ठीक है, उनमें से लिया है मैंने आपका, यानी कि जो टेन ईयर होता है, लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर खंगाले हैं मैंने, उनमें से ये क्वेश्चंस उठाए हैं। ऊपर से आपका एन सी ई आर टी देखा है, एन सी ई आर टी में से जो क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगा वो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो मेन जो होता है हमारा प्रीवियस ईयर के जो दस साल के क्वेश्चन पेपर होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो मुख्यतः उसी में से ये क्वेश्चन लाया हूँ आपके लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हम लोग। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन ही इस चैप्टर से हमारा बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है। वो देखिए क्या है कि शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है। वन मार्क्स में ये क्वेश्चन ज़्यादातर जो है पूछा जाता है, तो मैंने आपको बता भी रखा है शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है। देखिए, एक ऐसा युद्ध जिसमें युद्ध की पूरी संभावना बनी रहती है, ऐसा लगता है कि युद्ध होकर रहेगा, लेकिन वास्तव में युद्ध होता नहीं है। जैसे आप लोग देखोगे तो दो पड़ोसियों में लड़ाई होती है, ठीक है, दो पड़ोसियों में लड़ाई होती है तो क्या लगता है कि अब ही लड़ाई हो जाएगा बिल्कुल एकदम, ठीक है। जैसे दो आंटी लोग होती है उनमें लड़ाई वड़ाई होता है ना, तो लगता है कि अब आंटी लोग जो है आपस में लड़ जाएंगी, अब लड़ जाएंगी, लेकिन क्या होता है, सिर्फ जो है मुंह से जो है बातें बोली जाती हैं, वास्तव में कोई लड़ाई नहीं होता, केवल जबान ही चलती है उनकी, ठीक है। उसी प्रकार से ये जो शीत युद्ध हुआ था ना, इसमें सबकी जबान चल रही थी कि हाँ लड़ाई हो जाएगा, अब लड़ाई हो जाएगा, लेकिन वास्तव में कोई युद्ध हुआ नहीं था, ठीक है। तो यही शीत युद्ध होता है मोटा मोटा। जो अगर आप इसकी डेफिनेशन देखोगे तो मैंने आपके लिए लिख रखा है उत्तर में कि जब दो या दो से अधिक देशों के बीच में संघर्ष, तनाव, रक्त रंजित ऐसी स्थिति बनी रहे और लगे कि युद्ध होकर रहेगा, लेकिन वास्तव में कोई युद्ध होता नहीं है, इसे ही शीत युद्ध कहते हैं हम, ठीक है। यानी कि दो देशों में लगे कि युद्ध होकर रहेगा, दो या दो से अधिक देशों के बीच में, और कोई युद्ध हो ना, ठीक है, लगे युद्ध होगा लेकिन कोई युद्ध हो ना, तो इसी को ही हम शीत युद्ध कहते हैं। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको जरूर नोट कर लीजिए। जिस बच्चे को स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट भी ले सकता है। आगे चलते हैं।
अगला हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए उठाया है क्योंकि ये बहुत ज़रूरी क्वेश्चन है और जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में बताऊंगा मैं आपको, बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि महाशक्तियाँ छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंधन क्यों रखती थी। ये क्वेश्चन सीबीएसई 2007 में आ चुका है, चार नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो 2007 में यानी कि जब 2007 का पेपर हुआ था उस टाइम पे ये क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये वाला क्वेश्चन, तो ध्यान से समझिए पहले क्वेश्चन को। देखिए जो महाशक्तियाँ थी उस टाइम पे, बड़े-बड़े महाशक्तियाँ जैसे अमेरिका और आपका कौन सा सोवियत संघ, तो ऐसी महाशक्तियाँ जो थी वो छोटे देशों के साथ जो है सैन्य गठबंधन क्यों रखती थी, उसको आपको एक्सप्लेन करना है। तो देखिए बहुत से कारण थे छोटे देशों के साथ अपने सैन्य गठबंधन रखने के, चाहे अपना सैनिक ठिकाना रखना हो या फिर उनका शोषण करना हो, उन पे एक तरह से कब्जा करना हो, इस तरह से ये मैं ऊपर ऊपर से आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ, बाकी मैं डिटेल में आपके लिए लिख रखा है उसको देख लेते हैं। देखिए महाशक्तियाँ जो छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंधन रखती थी तो उसका पहला कारण था कि सैनिक ठिकानों के लिए। अब सैनिक ठिकाने क्या है जी, देखिए महाशक्तियाँ जो होती थी वो छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंधन इसलिए करती थी ताकि इन देशों में वे अपने सैनिक ठिकाने बना सके। जो सैनिक ठिकाने होते हैं ना वो बना सके, ताकि देखिए अगर हम किसी के यहाँ पर सैनिक ठिकाने बनाते हैं तो खर्चा भी उन्हीं का होता है, हमारा खर्चा होता भी नहीं है, ठीक है, और प्रॉफिट हमारा होता है क्योंकि हम चाहे तो कब्जा भी कर सकते हैं क्योंकि वो छोटे देश है, ठीक है। तो मतलब बहुत सारे कारण थे, एक एक करके देखते हैं। तो पहला कारण ये था कि सैनिक ठिकानों के लिए, दूसरा ये है कि जासूसी करने के लिए। जासूसी करने के लिए क्या होता है, देखिए सैन्य गठबंधन बनाने का एक कारण यह भी था कि महाशक्तियाँ अपने दुश्मन देशों की जो है जासूसी कर सके, जो उनके दुश्मन देश है उनकी जासूसी कर सके, इसीलिए जो है महाशक्तियाँ छोटे देशों के साथ जो है सैन्य गठबंधन बनाया करती थी। आई होप कि आपको ये दूसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। तीसरा पॉइंट देखिए क्या है कि छोटे देश सैन्य गठबंधन के अंतर्गत आने वाले सैनिक खर्चों को जो है सैनिकों का, जितने भी सैनिक आते थे ना, मतलब सैन्य गठबंधन के अंदर, ठीक है, मान लीजिए बड़ा देश जो है हमारे यहाँ पर, हमारा छोटा देश है मान के चलिए, ठीक है, यहाँ पर क्या हुआ कि अपना सेना रखा तो उसका जो खर्चा है वो हम लोग देंगे, ठीक है, तो इसलिए भी वो महाशक्तियाँ जो होती थी वो सैन्य गठबंधन बनाया करती थी। तो यहाँ पर यही लिख रखा है कि सैनिकों को अपने खर्चे पर अपने देश में रखते थे, जिससे कि महाशक्तियों पर आर्थिक दबाव जो है कम पड़ता था। यानी कि जो छोटे देश है आपका वो सैन्य गठबंधन के अंतर्गत क्या होता था, सैन्य गठबंधन के अंतर्गत आने वाले जो सैनिक होते थे उनको अपने खर्चे पर अपने देश में रखती थी। इससे क्या होता था, महाशक्तियाँ जो होती थी उस पर आर्थिक दबाव जो होता था वो कम पड़ता था। तो एक यह भी कारण था कि जो महाशक्तियाँ थी वो छोटे देशों के साथ जो है सैन्य गठबंधन बनाया करती थी। आगे चलते हैं, अगला आपका कारण देखिए क्या है, वो अगला है कि महाशक्तियाँ छोटे देशों पर आसानी से अपना जो है इच्छा थोप सकती थी। अब जाहिर सी बात है महाशक्ति है वो और एक छोटा देश है तो उस पर इच्छा तो थोपेगा ही। अब मान लीजिए कोई बड़ा व्यक्ति है, कोई बलवान व्यक्ति है और कोई उस कमज़ोर व्यक्ति है, तो वो चाहे तो अपना इच्छा जो है थोप सकता है उसके ऊपर, नहीं अगर वो नहीं मानेगा कमज़ोर व्यक्ति तो क्या है वो बल का प्रयोग करेगा। उसी प्रकार से जो है महाशक्तियाँ प्रयोग कर सकती थी। तो एक ये कारण है कि मतलब अपनी इच्छा वगैरह जो है कोई भी इच्छा हो उस पर थोप सके, ठीक है, तो इसलिए भी सैन्य गठबंधन बनाया करती थी।
आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है हमारा फोर्थ क्वेश्चन, इसको एक बार ही देख लेते हैं। देखिए फोर्थ क्वेश्चन के अंतर्गत क्या पूछ रखा है हमसे कि जो यहाँ पर देखिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन अब अप्रासंगिक हो गया है, आप इस कथन के बारे में क्या सोचते हैं, अपने उत्तर के समर्थन में तर्क प्रस्तुत करें। तो जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है वह अप्रासंगिक हो गया है। अप्रासंगिक क्या होता है? इसका मतलब होता है कि मतलब एक तरह से इनवैल्यूएबल टाइप का हो गया है, ठीक है, कि अब इसकी कोई वैल्यू नहीं बची है, अप्रासंगिक का मतलब हुआ, ठीक है। तो उसके बारे में आपको बताना है। तो चलिए देख लेते हैं अब इसके बारे में। यहाँ पर मैंने पूरा का पूरा उत्तर लिख रखा है और ये क्वेश्चन यहाँ पर ध्यान दीजिए चार नंबर और छः नंबर में पूछा जा सकता है, ये वाला जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया गुटनिरपेक्ष वाला, ठीक है। और सीबीएसई बोर्ड 2010 में ये प्रश्न जो है आ चुका है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है अब अप्रासंगिक हो चुका है, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिख रखा है मैंने आपके लिए कि देखिए सम्मान एवं प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन विकासशील देशों के सम्मान को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। यानी कि जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है वो इम्पॉर्टेंट है ताकि जो विकासशील देश है, डेवलपिंग कंट्री है, उसकी सम्मान और प्रतिष्ठा बनी रहे, ठीक है। तो ये है थोड़ा सा मोटा मोटा भूमिका बताया मैंने आपको। अब सब हेडिंग करके और इस तरह से समझते हैं। देखिए पहला है विश्व शांति, वैश्विक स्तर पर शांति बनी रहे इसीलिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन आज भी प्रासंगिक है, ठीक है। तो वैश्विक स्तर पर जो है शांति बनी रहे, कोई एक अपना दबदबा ना थोपे पूरे विश्व पर, ठीक है, इसीलिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो प्रासंगिकता है, एक तरह से वैल्यू कह लीजिए, वो आज भी जो है देखा जाता है पूरे विश्व भर में, ठीक है। ये हो गया। अगला है यहाँ पर देख लीजिए, अमेरिका के प्रभुत्व से मुक्ति के लिए, अमेरिका यानी कि यूएनओ जैसे जो आपके संगठन है, ठीक है, तो उस पर जो है अमेरिका के प्रभुत्व को दूर रखने के लिए, यानी जो पूंजीपति देश है, ठीक है, तो उनका जो प्रभुत्व है उससे दूर रखने के लिए या यूएनओ को जो है अमेरिका के प्रभुत्व से दूर रखने के लिए भी जो है गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है ज़रूरी है, ठीक है, और उसकी प्रासंगिकता आज भी बनी हुई है। हो गया, आई होप के ऊपर वाला समझ में आया होगा आपको। अगला है सामाजिक एवं आर्थिक क्षेत्रों में सहयोग को बढ़ाने के लिए, उन्नत एवं विकासशील देशों में सामाजिक एवं आर्थिक क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है आपका जरूरी है, ठीक है। तो एक ये कारण है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है जरूरी है आपके लिए, आपके लिए इससे कहने का मतलब है कि पूरे विश्व के लिए, ठीक है। अगला है गुटनिरपेक्ष आंदोलन देशों की एकजुटता, ठीक है, इन देशों के हित की रक्षा कर सकता है, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है देशों को एकजुट रख सकता है और इन देशों की जो रक्षा कर सकता है, यानी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है, ठीक है, या अल्प विकसित देश जो है, इनको कह लीजिए, जो भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन में शामिल है। तो ये ज़रूरी है, इसको अप्रासंगिक हो गया ये कहना उचित नहीं होगा, ठीक है। वो मैंने आपके लिए आगे लिख भी रखा है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा।
आगे देखिए, मैंने यहाँ पर आपके लिए लिख रखा है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन में लगातार बढ़ती संख्या, ठीक है, यानी सदस्यों की संख्या, इसके महत्व एवं प्रासंगिकता को दर्शाता है कि लगातार इसमें जो जितने भी सदस्य देश है उसकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। तो ये चीज़ ये दर्शाता है कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है और इसकी प्रासंगिकता जो है वैल्यू कितनी ज़्यादा है। आज गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है, ठीक है, यानी गुटनिरपेक्ष देशों की संख्या जो है 25 से बढ़कर लगभग 118 हो गई है। अगर आज इस आंदोलन का कोई औचित्य तो नहीं रह गया है या कोई देश इसे समाप्त करने की मांग कर रहा है, तो फिर इसकी सदस्य संख्या जो है इतनी बढ़ क्यों रही है, इसकी सदस्य संख्या जो है बढ़ क्यों रही है? तो ये कारण है कि मान लो कि अगर अप्रासंगिक हो गया, इनवैल्यूएबल हो गया, किसी काम का नहीं रह गया, तो क्यों बढ़ रही है इसकी सदस्यों की संख्या? ये भी तो एक मतलब एक बात रही आपके सामने। इसकी बढ़ रही सदस्य संख्या इसकी सार्थकता, ठीक है, सॉरी, महत्व एवं इसकी ज़रूरत को दर्शाता है। यानी कि जैसे जैसे सदस्य देशों की संख्या बढ़ती जा रही है तो ये चीज़ें दर्शा रहा है हमें, ये चीज़ें हमें दिखाने का प्रयास कर रहा है कि जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है वो अभी भी प्रासंगिक है, अभी भी वैल्यू है उसकी, ठीक है। तो ये चीज़ें यही दर्शा रहा है। अतः यहाँ पर लास्ट में मैंने आपके लिए लिख रखा है कि अतः यह कहना कि वर्तमान विश्व में गुटनिरपेक्ष आंदोलन अप्रासंगिक हो गया है, आज के टाइम पे जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है वो अप्रासंगिक हो गया है एवं इसे समाप्त कर देना चाहिए, ये बिल्कुल भी अनुचित होगा, ठीक है, ये बिल्कुल कह लीजिए अनुचित होगा, यानी कि सही नहीं होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है ना थोड़ा सा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं जब बच्चों से पूछा जाता है, तो इसलिए मैंने आंसर भी लिख के दिखा दिया और जितने भी वीडियोस लाऊंगा उसके अंदर मैं आंसर भी लिख करके दिखाऊंगा आपको। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है हमारा बच्चों, देख लीजिए, ये चार नंबर का क्वेश्चन में कई बार पूछ लिया जाता है आपसे कि शीत युद्ध से हथियारों की होड़ और हथियारों पर नियंत्रण, ये दोनों ही प्रक्रियाएं पैदा हुई, इन दोनों प्रक्रियाओं के क्या कारण थे? अब देखिए शीत युद्ध जब हो रहा था उस टाइम पे, ठीक है, तो दो महाशक्तियां आपने पढ़ा होगा, एक तो सोवियत संघ था और एक अमेरिका था, ठीक है। तो दोनों ही अपने आप को बलवान दिखाना चाहते थे, ताकतवर दिखाना चाहते थे, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है पहले ये समझ लीजिए, फिर मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। ये क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि शीत युद्ध टाइम जो था उस टाइम पे, तो वहाँ पर हथियारों की होड़ भी थी और हथियारों पर नियंत्रण भी था, ये दोनों ही प्रक्रियाएं, ये दोनों ही स्थितियाँ पैदा हुई थी, ठीक है। तो इनके बारे में बताना है क्या कारण थे। अब मैं आपको आंसर बताता हूँ। देखिए शीत युद्ध टाइम जब हमारा चल रहा था, सोवियत संघ और अमेरिका जो था, बड़ी महाशक्तियाँ थी उस टाइम पे, तो दोनों ही अपने आप को शक्तिशाली दिखाना चाहती थी। तो इससे क्या हो रहा था कि दोनों के दोनों जो है हथियारों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाते जा रहे थे, ज़्यादा से ज़्यादा हथियार बना रहे थे, नई नई टेक्नोलॉजी की खोज कर रहे थे, ताकि अपने आप को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शक्तिशाली दिखा सके। लेकिन दोनों को ही एक बात पता था कि दोनों ही देश जो है आपका वो दोनों ही महाशक्तियाँ जो है आपका वो परमाणु संपन्न है और परमाणु नीति ये कहती है कि आप कितने भी ताकतवर हो, ठीक है, अगर दो देश परमाणु संपन्न है तो परमाणु नीति ये कहती है कि अगर एक देश दूसरे देश पर परमाणु हमला करता है तो दूसरे देश के पास इतनी ताकत होती है कि वो पहले वाले देश को भी ख़त्म कर सकता है। इससे क्या है, दोनों महाशक्तियों को ये पता था कि जो है अगर हमारा बीच में युद्ध होता है तो किसी का भी फ़ायदा नहीं होगा, कोई भी विजेता बन करके, विनर बन करके सामने नहीं आ पाएगा, कोई विजेता बन करके सामने नहीं निकल पाएगा। इसलिए ऐसे हथियारों पर नियंत्रण भी हुए, कई ऐसे संधि की गई थी जिससे कि हथियारों पर नियंत्रण हो सके। ठीक है, आई होप कि कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। मैं आपको लिखा हुआ दिखा देता हूँ इसका आंसर जो मैंने आपके लिए लिख रखा है। यहाँ पर देख लीजिए, मैंने आपके लिए लिख भी रखा है कि हथियारों की होड़, दोनों ही महाशक्तियाँ अर्थात पूंजीवादी अमेरिका और समाजवादी सोवियत संघ, दोनों ही एक दूसरे पर अधिक प्रभाव रखने के लिए, ठीक है, अपने अपने हथियारों के भंडार बढ़ाने लगे, जिससे विश्व में हथियारों की होड़ शुरू हो गई। ठीक है, तो हथियारों की होड़ की बात करें तो ये आपको पूरा का पूरा लिख देना है। ठीक है, अगर हम बात कर रहे हैं हथियारों पर नियंत्रण की, तो देखिए यहाँ पर मैंने आपके लिए लिख रखा है कि दोनों गुट या अनुभव यह अनुभव करते थे कि यदि दोनों गुटों में आमने सामने युद्ध होता है तो दोनों गुटों को अत्यंत हानि होगी और दोनों में से कोई भी विजेता यानी विनर उभर कर मतलब उभर पाएगा नहीं, उभर पाएगा एक तरह से, ठीक है, क्योंकि दोनों ही गुटों के पास परमाणु बम थे। इसी कारण शीत युद्ध के दौरान हथियारों में कमी करने के लिए एवं हथियारों की जो है मारक क्षमता कम करने के लिए जो है कई कदम उठाए गए थे। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मारक क्षमता कम करने के लिए हथियारों पर नियंत्रण की प्रक्रिया भी पैदा हुई थी। कई ऐसे कदम, कई संधियाँ भी लाई गई थी, कई संधियाँ की गई थी, ठीक है, जिससे कि हथियारों पर नियंत्रण किया जा सके। तो ये क्वेश्चन आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मोस्ट important क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आता है तो दोबारा देखिए, रिपीट करके देखिए, लेकिन बहुत ज़रूरी है, रामबाण वीडियो है तो पूरा ज़रूर देखिएगा। आगे चलते हैं। प्रश्न है हमारा बच्चों, प्रश्न नंबर पाँचवा है, ये क्वेश्चन नंबर फाइव है कि क्यूबा मिसाइल संकट क्या था। जैसे कि आप देख सकते हैं सीबीएसई बोर्ड 2010 में जो है ये क्वेश्चन आ चुका है कि क्यूबा मिसाइल संकट क्या था। आप अगर अपनी एनसीईआरटी की पुस्तक देखेंगे, जो आपका पहला लेसन है शीत युद्ध वाला, जो मैं अभी उसके important क्वेश्चंस बता रहा हूँ उस चैप्टर के, तो उसके अंदर ये टॉपिक ही दे रखा है अलग से, क्यूबा मिसाइल संकट क्या है। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछ लेता है जनरली कि क्यूबा मिसाइल संकट क्या है। जनरली हो सके तो ये चार नंबर में आता है, नहीं तो छः नंबर में जो है ये वाला प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है कि क्यूबा मिसाइल संकट क्या था। देखिए क्यूबा जो है ना, अगर मैं आपको मैप की सहायता से दिखाऊं, यहाँ पर मैंने आपके लिए लिख भी रखा है कि क्यूबा अमेरिका के तट से लगा एक छोटा सा द्वीपीय देश है जो कि समाजवादी विचारधारा से प्रभावित है। ये आपको मैं आंसर बता रहा हूँ क्यूबा मिसाइल संकट क्या था। ठीक है, अगर मैं आपको मैप में जूम करके दिखाऊँ तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये वर्ल्ड मैप है आपका पूरा का पूरा। इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ इस तरह से, अब ठीक है, ठीक है। और ये देखिए, ये पूरा वर्ल्ड मैप है, ये अमेरिका आ जाता है आपका। और यहाँ पर अमेरिका के नीचे देखेंगे तो इससे सटा हुआ एक द्वीपीय देश है, ठीक है, ये है आपका क्यूबा, यहाँ पर जो आपको दिख पा रहा होगा। तो ये अमेरिका से सटा हुआ एक द्वीपीय देश है, ठीक है, ये समाजवादी विचारधारा से प्रभावित देश है। और जैसे कि आपको पता होगा कि सोवियत संघ में भी समाजवाद था आपका। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये हुआ था, क्यूबा मिसाइल संकट क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अमेरिका से सटा हुआ एक देश था, ठीक है, और ये समाजवादी विचारधारा से प्रभावित देश था। तो सोवियत संघ को ये लगा कि कहीं जो है अमेरिका इतना बड़ा है तो इसका सरकार बदल करके, ठीक है, समाजवादी विचारधारा को बदल के पूंजीवादी विचारधारा ना ले आए, अपनी मनपसंद सरकार ना बना ले वहाँ पर, और अपने जो है आ, मतलब क्या कहते हैं कि जो भी मनमानी करना चाहता है अमेरिका वो ना करने लग जाए। तो जो सोवियत संघ था वो इससे डर गया था काफ़ी। तो सोवियत संघ ने हर एक वो सहायता दी जो क्यूबा को चाहिए था। और क्या किया सोवियत संघ ने कि अपने जो मिसाइलें होती है उसको क्यूबा पर तैनात करने लग गया, ठीक है। जब अपनी मिसाइलों को क्यूबा पर तैनात करने लग गया सोवियत संघ, तो उससे क्या हुआ कि जो आपका ये अमेरिका था, अमेरिका को इस बात की खबर जो है लगभग लगभग तीन हफ्तों के बाद लगी कि जो है सोवियत संघ जो है क्यूबा के ऊपर जो है मिसाइलें तैनात कर रहा है, ठीक है। तो अमेरिका भी इससे बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गया, ठीक है। तो आ, क्या किया अमेरिका ने भी, क्या किया, एकदम कड़े फैसले लिए, कड़े कदम उठाए। अमेरिका ने भी अपने जंगी बेड़ों को जो है आगे ला करके खड़ा कर दिया। अमेरिका ने अपने जंगी बेड़ों को आगे ला कर खड़ा कर दिया और सोवियत संघ तो मिसाइलें वगैरह तैनात कर ही रहा था, तो सोवियत संघ का तो था ही वहाँ पर, ठीक है। इस तरह से मैं आपको दिखा भी रहा हूँ, इस तरह से मान के चलिए। तो ये एक तरह से यहाँ पर युद्ध की स्थिति बन गई। तो पूरे विश्व में इस तरह से संदेश गया कि अब जो शीत युद्ध चल रहा है ये तृतीय विश्व युद्ध यानी थर्ड वर्ल्ड वॉर का जो रूप ले लेगा, ठीक है। इसको शीत युद्ध का चरम बिंदु भी कहा जाता है क्यूबा मिसाइल संकट को, ठीक है। तो पूरे विश्व में ये संदेश गया कि अब थर्ड वर्ल्ड वॉर हो जाएगा, लेकिन वास्तव में कोई युद्ध हुआ नहीं, दोनों ही देश पीछे हट गए थे, ठीक है। तो इसको शीत युद्ध का चरम बिंदु भी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि शीत युद्ध का चरम बिंदु किसे कहते हैं, तो यही था शीत युद्ध का चरम बिंदु जो क्यूबा मिसाइल संकट है, ठीक है। तो यही है पूरा का पूरा क्यूबा मिसाइल संकट। मैं आपको लिखा हुआ भी दिखा देता हूँ, मैंने आपके लिए लिख भी रखा है, देख लीजिए आप यहाँ पर क्यूबा मिसाइल संकट उन्नीस सौ बासठ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। एक एक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, पहले पॉइंट में आपके लिए लिख रखा है कि क्यूबा अमेरिका के किनारे बसा एक समाजवादी देश है, ठीक है। आगे देखिए, सबसे बड़ी समस्या यह है कि यहाँ पर जो है समाजवादी सरकार थी, पर यहाँ अमेरिका जो था, ये जो था अमेरिका के किनारे बसा हुआ था। क्यूबा जो था अमेरिका के किनारे बसा हुआ था। आगे चलते हैं, इसी वजह से सोवियत संघ को यह डर सताने लगा था कि कहीं अमेरिका क्यूबा की समाजवादी सरकार को गिराकर वहां अपनी मनपसंद सरकार की स्थापना न कर ले। मैंने आपको बताया कि अमेरिका जो है सॉरी सोवियत संघ जो डरने लग गया था कि अमेरिका कहीं उस पर अपना कब्जा ना जमा ले एक तरह से, ठीक है। इसीलिए सोवियत संघ ने क्यूबा जो है उस पर मिसाइलें तैनात करने का फैसला किया। इसीलिए सोवियत संघ ने क्या किया कि सोचा कि क्यूबा पर मिसाइलें तैनात करते हैं, अपनी जंगी बेड़ों को वहाँ पर रखते हैं, ठीक है, इस तरह से। आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए। क्यूबा पर मिसाइल तैनात किए जाने से अब अमेरिका सोवियत संघ के करीबी निशाने पर आ गया था। अब आपको पता है ये अमेरिका मैंने आपको मैप में भी दिखाया और इसके सामने ये क्यूबा मान लीजिए इतना छोटा सा, ठीक है, तो एकदम सामने सामने निशाना है ना, यहाँ से अगर मिसाइलें मारेगा तो सीधा अमेरिका में जाकर लगेगा, ठीक है, तो एकदम करीबी निशाने पे था। ऐसा पहली बार था अमेरिका के लिए। अमेरिका को जो है लगभग लगभग तीन हफ्ते के बाद पता चला था कि सोवियत संघ जो है क्यूबा पर अपनी जो है मिसाइलें तैनात कर रहा है। सोवियत संघ जो है क्यूबा पर अपनी मिसाइलें तैनात कर रहा है, तो ये बात अमेरिका को लगभग लगभग तीन हफ्ते बाद पता चला था। तो अमेरिका भी गुस्से में आ गया, भाई बोला कैसे तैनात कर सकता है, ठीक है। तो यह देखते हुए अमेरिका ने भी कड़े कदम उठाए और अपनी जंगी बेड़ों को आगे कर दिया और पहली बार दोनों महाशक्तियाँ जो थी आमने सामने आ गई थी। पहली बार ऐसा हुआ था कि दोनों की दोनों जो महाशक्तियाँ हैं वो आमने सामने आ गई थी और पूरे विश्व में संदेश गया था कि अब तृतीय विश्व युद्ध हो जाएगा। तो ऐसा लग लगा ही कि इस बार युद्ध हो ही जाएगा और शीत युद्ध तृतीय विश्व युद्ध में बदल जाएगा, ऐसा लगने ही लगा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ठीक है, ऐसा हुआ नहीं। और यहाँ पर देख लीजिए, इस घटना को शीत युद्ध का चरम बिंदु कहा जाता है क्योंकि पहली बार दोनों महाशक्तियाँ आमने सामने आई, ऐसा लगा कि दोनों में युद्ध हो जाएगा, ठीक है। यही है आपका क्यूबा मिसाइल संकट क्या था, मैंने आपको पूरा का पूरा बता दिया कि क्यूबा मिसाइल संकट क्या था, ये पूरा का पूरा जितना बताया यही क्यूबा मिसाइल संकट है आपका। आई होप कि आपको समझ में आया होगा बच्चों जितना भी मैंने आपको आज कराया। और पांच क्वेश्चन जो मैंने आपको दिए हैं आज की इस वीडियो में, और पांचों क्वेश्चंस के जो है आपको आंसर भी दे दे दिया है ऑलमोस्ट, ठीक है। आप कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि जितना मैंने करवाया है केवल उतना ही करना है। आपको और ऐड करने का मन कर रहा है तो आप कर लीजिए, अगर नहीं भी करेंगे तो भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। लेकिन करेंगे तो बेहतर रहेगा क्योंकि पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री में ज़्यादा लिखने पर ही नंबर मिलते हैं। आ, ये पांच क्वेश्चन हो गए। दो वीडियोस का लिंक मैं आपको जो है हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जैसे ही आप चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको दो वीडियो का लिंक जो है मिल जाएगा। उन दोनों वीडियोस के अंदर मैंने आपको important questions दे रखे हैं। आपको पता होगा हम हर साल करवाते हैं और important questions तो हमने इतने करवा रखे हैं ना कि शायद ही यूट्यूब पे उतना किसी ने करवाया होगा, ठीक है। तो मतलब दो वीडियो के अंदर आपको पहले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा विथ आंसर, यानी एक वाले फर्स्ट वीडियो में आपको आंसर मिलेगा, सेकंड वाले वीडियो में नहीं मिलेगा, ठीक है। तो उसमें भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो उन दोनों वीडियो को ज़रूर देखिए। और यही था आज इस चैप्टर से जो important क्वेश्चन निकलते थे आपके लिए, मैंने आपके लिए लिया है। देखिए इंपॉर्टेंट ही बता रहा हूँ तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कम ही निकलते हैं, अगर ऐसे करवाना चाहे तो अब तो पूरा बुक ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को। अगर आप हमारे चैनल पर नए आ गए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और बगल में आपको जो है एक बेल का, एक घंटी का आइकन देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप का, ठीक है। तो उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। इससे आने वाले हमारे चैनल पे नए वीडियोस के जो नोटिफिकेशन होंगे वो सबसे पहले आपको मिल जाया करेंगी। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।